वीडियो देख रहे हैं मेरे सभी व्यूवर्स को मेरा नमस्कार। कैसे हैं आप? बहुत बहुत स्वागत करती हूं अपने चैनल पर। आज बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल तहरी। बहुत छोटे छोटे से टिप्स हैं जिनका आप ध्यान में रखेंगे तो इतनी धमाकेदार तहरी बनेगी जो एक बार खाएगा बार बार आपकी वाह वाह करेगा और आप खुद भी अपने फ़ैन हो जाएंगे इतनी बढ़िया तहरी खाकर। बल्क में तहरी बनाने जा रही हूँ आज, यानी कि ढेर सारी तहरी बनेगी गाँव में देसी चूल्हे पर। चूल्हे पर बनने वाली है। जी हाँ दोस्तों, तो ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होने वाली है। तो देखिए बड़ा सा मैंने एक भगोना रख लिया है चूल्हे पर और ले लिया है दो बड़े चम्मच तेल। सरसों का तेल बहुत बढ़िया तरीके से जब गर्म हो जाएगा तब मैंने यहाँ डाला है एक बड़ा चम्मच जीरा। साथ ही साथ डाला है यहाँ पर दो ताज़ी लाल मिर्च बारीक काट करके, एक बड़ा प्याज या फिर दो मीडियम प्याज और एक पूरी गांठ लहसुन की और दो इंच अदरक का टुकड़ा। क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में। अगर आप यहाँ पर तीन से चार लोगों के लिए बना रहे हैं तो सारी क्वांटिटी को उसी हिसाब से आप तेल वगैरह, प्याज वगैरह, मसाले कम कर दीजिएगा। अब यहाँ पर जो सबसे पहला दोस्तों प्रोसेस होने वाला है, यानी कि सबसे पहली जो टिप है यहाँ नोट करने वाली, वो ये है कि तेल हमने थोड़ा सा ज़्यादा लिया है। सरसों का तेल है, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों यहाँ दूसरी टिप है प्याज को भूनने से रिलेटेड। तो आप जो प्याज भूनते होंगे अक्सर आप यहाँ नोट कीजिएगा कि मैंने यहाँ किस तरीके से प्याज को भूना है। प्याज को भूना है धीमी आंच पर, कैरेमलाइज़ किया है, यानी कि प्याज की भुनने की वो स्टेज जब वो जलती नहीं है लेकिन पूरी तरीके से ब्राउन हो जाती है, धीमी आंच में जब वो भुनती है तो इतना गजब का उसमें फ्लेवर आता है, महक आती है। तो आपको कुछ उसी तरीके से यहाँ पर भूनना है। तो सारी चीज़ें मैंने यहाँ ली है, अदरक, लहसुन, मिर्च आप हरी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पर ताज़ी लाल मिर्च ली है, प्याज लिया है। इतनी चीज़ों को बढ़िया तरीके से देखिए यहाँ पे भुना है। कलर देखिए प्याज का कितना डार्क हो गया है। तब हम यहाँ सब्जियाँ डालेंगे। खास नोट कीजिएगा, टिप नंबर थ्री, सब्जियाँ बड़ी बड़ी ही काटनी है आपको। एक बड़ी आलू के मैंने मीडियम आलू के चार टुकड़े किए हैं, बड़ी आलू के छः टुकड़े किए हैं। और फूल गोभी जो ली है मैंने उसके भी काफ़ी बड़े बड़े फ्लोरेट्स किए हैं मैंने यहाँ पर, यानी एक फ्लोरेट्स जो हम तोड़ते हैं फूल गोभी से उसके दो टुकड़े किए हैं। मटर अपनी आवश्यकता अनुसार डालिए आप यहाँ पर और पसंद के हिसाब से। आलू के टुकड़े आप देख पा रहे हैं। साथ ही साथ आप यहाँ प्याज नोट कर रहे हैं। अब इसमें से काफ़ी लोग कहेंगे कि ये प्याज तो जल चुका है, लेकिन दोस्तों ये प्याज जला नहीं है क्योंकि हमने यहाँ मसाला को पीसा नहीं है, खड़ी प्याज का इस्तेमाल किया। अगर आप प्याज अच्छे से नहीं भूनेंगे तो बिल्कुल भी उसका फ्लेवर नहीं आने वाला है और वो कच्ची रहेगी, जिससे प्याज का जो है वो क्रंचीनेस आती है, जो कि तहरी में नहीं अच्छी लगती है दोस्तों। काफ़ी सारी डिशेस में हम प्याज का क्रंच जो है बरकरार रखते हैं, पर यहाँ नहीं रखना है, यहाँ हमें भूनना है सारी चीज़ों को। तेल हमने इसलिए ज़्यादा लिया था क्योंकि जिससे हम सब्जियाँ भूनेंगे। आलू का कलर आप देख पा रहे हैं तेल में कितना अच्छे से भुना है। नई आलू है, सर्दियों वाली, पानी ज़्यादा होता है। तेल में पाँच मिनट तक भूनेंगे तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी, फ्लेवर आएगा, साथ ही साथ इसका जो पानी है वो अंदर का ख़त्म हो जाएगा।
सब्जियाँ काफ़ी अच्छे से भून लीजिए तेज़ आंच में चार से पाँच मिनट के लिए। इसके बाद इसमें डालिए एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर और दो से तीन बड़े चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डाला है गरम मसाला घर का बना हुआ। साथ ही साथ नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। तो यहाँ भी मैंने दो से तीन चम्मच डाल दिया है, आगे हम चेक कर लेंगे कि क्या हमारा नमक का स्टेटस है। तो अब देखिए अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, तुरंत ही डाल देंगे दो से तीन बढ़िया देसी टमाटर जो सर्दियों में इस समय खूब बढ़िया तरीके से अच्छे से प्रचुर मात्रा में मिल रहा है मार्केट में। बड़े बड़े टुकड़ों में काटना है इसे भी। खास ध्यान दीजिए इसमें जो भी सब्जियाँ आपने लेनी है मोटे मोटे टुकड़ों में डालनी है। और टमाटर डालने के बाद में हमने डाल दिया है बिल्कुल थोड़ा सा पानी, जिससे कि जो सूखे मसाले थे वो बिल्कुल भी ना जले और कुछ देर हम मसालों के साथ में सब्जियों को पका पाएँ। तो देखिए कितनी बढ़िया तरीके से पक रही हैं। तेल छोड़ देगा, जब तक तेल ना छोड़े तब तक आप पानी डालने के बाद ज़रूर इसे बराबर चलाते हुए पकाइएगा। टमाटर को बिल्कुल भी यहाँ पे मैश नहीं करना है, सॉफ्ट नहीं करना है। टमाटर का चंक रहना चाहिए, जो खाने में जब खट्टा खट्टा लगेगा ना आपको, जब ये स्पून में आएगा तो बहुत ही मज़ा आता है। अब डाल देती हूँ यहाँ पर चावल। चावल को सिंपल बस धो करके डालना है, कोई भी पहले से वॉश करके या भिगो के नहीं रखना है। चावल डाले हैं मैंने दो कटोरी यहाँ पर और साथ ही साथ इसमें डालेंगे हम उड़द की दाल। उड़द की दाल ये एक चौथाई कटोरी है। उड़द की दाल को आप बहुत ही अच्छे से साफ़ कीजिएगा, इसमें कंकड़ होने के बहुत सारे चांसेस रहते हैं। उड़द की दाल डालना यहाँ पे ज़रूरी है। अगर आपने आधा कटोरी चावल लिए हैं तो बस आधा मुट्ठी के जितना उड़द की दाल डाल दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे दाल और चावल को डालने के बाद में मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट भूनेंगे। चावल और दाल जब यहाँ भुनता है ना तो बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। अगर आप नहीं भूनते हैं, पानी डाल देते हैं तो सिंपल ये khichdi के जैसे चावल उबल जाते हैं। इसमें कोई खुशबू नहीं आएगी, कोई फ्लेवर नहीं जा पाता है अंदर तक। तो इसके लिए आपको तब तक भूनें जब तक जो चावल है ना आपका थोड़ा थोड़ा सा लगने ना लगे। इस बीच आपको ध्यान ये भी रखना है कि जो बर्तन है वो जलने ना पाए नीचे से और ये जो सब्जी और चावल है ये बिल्कुल भी लगे नहीं। तो बहुत ही अच्छे से मिक्स कर रहे हैं हम यहाँ पे इसे और आपको मिक्स करने में ही पता चल रहा होगा दोस्तों जो है कि कितना बढ़िया ये दिख रहा है, इसका कलर कितना अच्छा है। तो बस ये लगना शुरू हो गया था तली में बीच में, तभी हमने यहाँ पानी डाल देना है। अब पानी दोस्तों पड़ता ही ढेर सारा है, तहरी जो सर्दियों वाली होती है यानी कि ना ही ज़्यादा वो पतली होती है ना ही ज़्यादा वो गीली होती है, पर सॉरी सूखी होती है, लेकिन मीडियम कंसिस्टेंसी तो चाहिए ही चाहिए हमें। तो पानी दोस्तों यहाँ पर डालूँगी मैं इतने में कम से कम तीन लीटर के आसपास में पानी डालूँगी। आप देखेंगे कि जो तहरी है परफेक्ट पककर तैयार होगी, ना ही ये गीली होगी ना ही ये सूखी रहेगी। लेकिन अगर आपको हार्ड वाली यानी सूखी पुलाव जैसी खिली खिली तहरी पसंद है तो आप पानी एकदम कम डालिएगा।
यानी कि लेवल से बस डेढ़ गुना पानी ही डालिएगा। कुकर में बिल्कुल मत बनाइएगा दोस्तों। ये मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर ये तहरी की मेरी रेसिपी अगर आप ट्राई करने जा रहे हैं तो कुकर में तो बिल्कुल मत कीजिएगा, इसे आप किसी भगोने में ही बनाइएगा, उसी में इसका स्वाद आएगा। तो बस दोस्तों कवर कर देंगे इसे और पकने देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। एकदम हाई भी नहीं करना है और एकदम लो भी नहीं करना है, मीडियम में पकाइएगा। बीच में मैंने इसे चेक किया, देखिए जो हमारी तहरी है काफ़ी हद तक पक गई थी, लेकिन अभी उतनी बढ़िया नहीं पकी थी जैसी हमको चाहिए। तो थोड़ी देर के लिए मैंने लास्ट में आँच को यानी फ्लेम को एकदम धीमा किया था और प्लेट से कवर कर दिया था पाँच मिनट के लिए। और फिर से मैंने इसे चेक किया तो देखिए जो हमारी तहरी है वो कितनी बढ़िया मिक्स हो गई है, सारी चीज़ें एक दूसरे से, कुछ भी ऐसा नहीं है कि पानी अलग हो रहा है, चावल अलग है, दाल अलग है। दाल की वजह से जो इस तहरी में चिकनापन आया है ना दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा यम्मी फील करा रहा है अभी से ही। तो बस देखिए उसको बस गर्मा गर्म ही इसे खाना होता है। तहरी कम्प्लीटली बनकर तैयार है। तो बीच बीच में आप चेक कीजिए, ज़्यादा मत तहरी को मिक्स कीजिए पकाते समय, चम्मच मत चलाइए इसमें ज़्यादा, दो से तीन बार ही चेक कीजिए। आपको सर्व करके भी दिखा देती हूँ। देखिए कितनी ज़्यादा ये टेम्पटिंग है, कितना माउथ वाटरिंग लग रही है दोस्तों, वाकई में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये तहरी बन करके तैयार हुई थी। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी इस रेसिपी को। लेकिन इसमें सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट अभी हमारा बाकी है दोस्तों, वो है घी। घी के बिना ये तहरी जो है, इसका स्वाद जो है बिल्कुल ही आधा है, कितनी भी अच्छी तहरी क्यों ना बनी हो, लेकिन जब तक इसमें ढेर सारा घी नहीं पड़ेगा या फिर मक्खन नहीं पड़ेगा, इसमें स्वाद नहीं आएगा। तो अब हमने डाल दिया है यहाँ पर घी, और देखिए घी मेल्ट हो चुका है हमारा जो है सारा अच्छा से गर्मा गर्म घी है ना, हम मिला देंगे पूरी तहरी में और फिर हम इसके मज़े लेंगे। देखिए आलू का कितना बड़ा टुकड़ा था, इसके बाद भी वो बहुत ही अच्छे से पका है। गोभी के फ्लोरेट्स बिल्कुल भी नहीं टूटे हैं, एकदम मैश ये बिल्कुल नहीं हुए हैं। मटर भी एकदम वैसे ही कलर लिए हुए बरकरार है, एकदम ग्रीन कलर, इसका काला नहीं पड़ा है या, या डार्क ग्रीन बिल्कुल नहीं हुआ। दोस्तों बहुत ही टेस्टी तहरी जो है मैं जा रही हूँ एंजॉय करने। आप मेरी इस रेसिपी से फटाफट से आज ही बना डालिए, मैं मैं तो कहती हूँ अभी बना डालिए, आप वीडियो देखते ही बनाइएगा इसे, क्योंकि सर्दियों का टाइम है और तहरी बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है।